बच्चे का स्वभाव मां के गर्भ से ही निर्धारित होता है, यह कहना एक विवादास्पद मुद्दा है जो समाज में व्याप्त है। इस पर विचार करते समय हमें विभिन्न पक्षों को समझने की आवश्यकता है। कुछ लोग मानते हैं कि गर्भावस्था के दौरान माता की भावनाएं, विचार और आदतें शिशु के स्वभाव को प्रभावित कर सकती हैं। इसे गर्भ संस्कार कहा जाता है। वे यह मानते हैं कि गर्भ संस्कार के माध्यम से माता की देखभाल, प्रेम और ध्यान से शिशु का विकास होता है, जिससे उसका स्वभाव स्वाभाविक रूप से सकारात्मक होता है। दूसरी ओर वैज्ञानिक प्रक्रिया और जीनेटिक विश्लेषण दर्शाते हैं कि शिशु का स्वभाव उसके जीनों और उनके पर्यावरण से प्रभावित होता है। इसका मतलब है कि शिशु की व्यक्तित्व और स्वभाव का मूल आधार उसके जीनों में होता है, जो उसे मां के गर्भ में ही मिलते हैं। इस दृष्टिकोण के अनुसार शिशु का स्वभाव उसके जीनों के आधार पर होता है, जो उसे उसके माता-पिता से मिलते हैं। इस विवाद पर चर्चा करते समय हमें यह सोचने की आवश्यकता है कि क्या गर्भ संस्कार का वास्तविकता में शिशु के व्यक्तित्व को प्रभावित करता है या फिर जीनेटिक और पर्यावरणीय कारकों का ही उस पर प्रभाव होता है। कुछ अध्ययन इसे समर्थन करते हैं कि मात्र गर्भ में होने वाले प्रतिरूपण से ही शिशु के विकास पर असर होता है, जबकि अन्य अध्ययन इस धारणा को खंडित करते हैं। गर्भ संस्कार के पक्ष में कुछ लोग इसे एक सांस्कृतिक प्रथा और पारंपरिक विचार के रूप में भी देखते हैं, जो परिवार और समाज में विभिन्न रूपों में प्रचलित हैं। इसके अनुसार गर्भ संस्कार के माध्यम से माता की देखभाल और प्रेम के द्वारा शिशु का विकास सकारात्मक रूप से प्रभावित होता है, जिससे उसका स्वभाव और व्यक्तित्व सुधारता है।
नई नई जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।